जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। जैसे कि साल का आखिरी मंगलवार और साथ में ही पड़ रही है इस दिन साल की आखिरी पूर्णिमा। माघ शीश की ये जो पूर्णिमा तिथि है बहुत ज़्यादा खास है। अगर आज आप लोग इस पूर्णिमा तिथि पर माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर लेते हैं तो नए वर्ष में नहीं सताएगी गरीबी। जानिए कुछ ऐसे खास उपाय, ऐसे कुछ ज्योतिष उपाय जिनको अगर आप इस पूर्णिमा तिथि पे, वो भी मंगलवार के दिन पड़ रही है, अगर आप ये करते हैं तो जीवन में आपके आने वाले साल में कोई भी समस्याएँ नहीं होंगी। सबसे पहले कि आप सभी जानते हैं कि जो पूर्णिमा का दिन होता है वो भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है, माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की साथ में पूजा आराधना करें। पंचामृत बना के अगर उनका अभिषेक करते हैं और उसे फिर प्रसाद स्वरूप परिवार के सभी सदस्य ग्रहण करते हैं तो आपके जीवन में मधुरता बनी रहती है, आपकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। इस दिन आप माँ लक्ष्मी की विशेषकर पूजा आराधना करें। आज के दिन आप कनक धारा स्रोत का पाठ या विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं तो आपके ग्रह दोष से आपको मुक्ति मिलती है। आपका भाग्य आपका सहायक बनता है, आपके रुके हुए काम चलने पड़ते हैं। जब कहते हैं ना कई बार कि हमारा भाग्य साथ नहीं दे रहा है, हमारी किस्मत साथ नहीं दे रही है, ऐसे में हम क्या करें? तो भाग्य जब आपका साथ दे, आपके रुके हुए काम चलने लग जाए, व्यापार में वृद्धि हो जाए, तो आज के दिन, वो भी मंगलवार के दिन पड़ी माघ शीश की पूर्णिमा, साल की आखिरी पूर्णिमा है, तो ज़रूर से ज़रूर यह उपाय अवश्य कीजिए। बत्तीस गुना फल की प्राप्ति होती है जो इस दिन भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करते हैं और व्रत रखते हैं। आज के दिन आप तामसिक भोजन ग्रहण नहीं करें, वैसे भी मंगलवार है तो इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान करें और आपके जीवन में जो निधरता है, गरीबी बनी हुई है, उसको दूर करने के लिए आज के दिन आप क्या करें, पूजा आराधना जब हो जाए, सूर्य अस्त के बाद आप एक दीपक प्रज्वलित करें, उसमें दो लौंग डाल दें। साथ में ही आप लाल कपड़ा ले लें, छोटा सा बिल्कुल, उसमें चार लौंग रखकर माता लक्ष्मी भगवान श्री हरि विष्णु के समक्ष रख दें और कनक धारा स्रोत का पाठ करें। उसके बाद आपने करना क्या है, इस पोटली को उठा लेना है और इसकी पोटली बना लें, धन रखने के स्थान पे इसे रख दें जो आपने कपड़े में लौंग बांध रखी है। जहाँ भी आपकी तिजोरी है, जो भी है, आप वहाँ पे इसे रख दें। पूरा साल भर आपने इसे रखे रहने देना है। तब देखिए माता लक्ष्मी की विशेष कृपा होगी, छोटे से उपाय से आपके घर में आने वाले साल में कोई भी धन से जुड़ी समस्या नहीं होगी। आज के दिन आप कुंडली में अगर कोई भी ग्रह दोष है तो आप पीपल के पेड़ में एक लोटा जल लें, कच्चा दूध, मिश्री या बताशा डाल दें, अक्षत डाल दें साथ में, और उस जल से आपने पीपल की जड़ में चढ़ाना है, तुलसी की जड़ में चढ़ाना है। साथ में एक तुलसी का पत्ता आज के दिन आप पीपल के वृक्ष की जड़ पे ज़रूर चढ़ाएं।
साथ में ही विष्णु भगवान के सहस्त्र नाम का जाप अगर आप पीपल के पेड़ के पास बैठ के करते हैं और पीपल के पेड़ की 108 बार परिक्रमा करते हैं, इससे जीवन के कुंडली के सारे ग्रह दोष समाप्त हो जाते हैं और आपको राहत मिलती है, जीवन की कष्ट और परेशानी दूर होती है। अब साथ में जैसे कि मंगलवार है तो मंगलवार के दिन आप क्या करें, नज़र हाय दोष से हर एक व्यक्ति परेशान है। नज़र हाय दोष अच्छे अच्छे को बर्बाद कर देती है जब किसी की हाय लग जाती है। किसी ने कुछ तंत्र मंत्र कर रखा है, बहुत ज़्यादा परेशान है, साल की आखिरी पूर्णिमा तिथि है, मंगलवार को पड़ रही है और आने वाले साल के विक्रम संवत में जो राजा है वो मंगल है। तो इस मंगलवार को आप यह उपाय करें और आने वाले भी नए साल में आप मंगलवार को यह उपाय करते रहते हैं तो जीवन में कभी कोई समस्याओं का सामना आपको करना नहीं पड़ेगा। पूरा साल आपका बहुत अच्छे से बीतेगा। आप आज के दिन हनुमान मंदिर ज़रूर जाएँ और आज के दिन आप लाल रंग के वस्त्र धारण करें। साथ में ही आप मंदिर जाके हनुमान जी को लाल गुलाब के फूलों की माला, लाल रंग के फूलों की माला उन्हें ज़रूर से ज़रूर चढ़ा के आएँ। अपनी मनोकामना बोलते हुए एक पान का पत्ता लें, उस पर आपने थोड़े से गुड़ चने रख के भोग ज़रूर लगाएँ और वहीं बैठ के आप एक दीपक प्रज्वलित कर दें, चौमुखी दीपक बना लें आटे का, उसमें आप थोड़ा सा पीली सरसों और लौंग डाल दें। किसी भी प्रकार की नज़र हाई दोष आपके जीवन में है, आपके काम रुक रहे हैं, अटक रहे हैं, वो सब सही सुचारू रूप से चलेंगे, उसके लिए दीपक आप प्रज्वलित करें। वहीं बैठ के आप सात बारी हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी मंदिर में जाके उनके समक्ष बैठ के। ये उपाय आप कल से शुरू करें और पूरे साल 2024 में करते रहें हर मंगलवार। देखिए आपकी किस्मत पलट जाएगी, भाग्य आपका साथ अगर नहीं दे रहा तो भाग्य साथ देने लग जाएगा। जीवन की समस्या धीरे धीरे आपकी ज़िंदगी से दूर होगी और कुछ ही महीनों में धन से जुड़ी समस्याएँ भी दूर होने लगेगी। भाग्य साथ देगा, आपको प्रमोशन मिलेगी। अचानक धन की प्राप्ति देखिए जब ही होती है जब आपका भाग्य साथ दे रहा है। व्यापार में एकदम अचानक से वृद्धि होने लग गई तो अचानक धन की प्राप्ति के योग बनने शुरू हो गए, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। तो कोई भी समस्या है आपके जीवन में, कोई भी काम अटक रहा है, शादी विवाह से कोई परेशानी चल रही है, मांगलिक दोष है कुंडली में, मंगल आपका पीड़ित है, कोई भी समस्या है मंगल से जुड़ी हुई, भाइयों के आपस में नहीं बन रही है, जायदाद को लेके कोई समस्या है, कोर्ट कचहरी को लेके समस्या चल रही, तो ये एकमात्र उपाय आप इस मंगलवार से शुरू करते हैं और करते रहते हैं आगे के मंगलवार तक, आप धीरे धीरे देखेंगे जीवन में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। साथ में आज के दिन आप शिव मंदिर ज़रूर जाएं।
शिव मंदिर जाकर आप एक चावल का दाना ले लें और एक चावल का दाना अपने हाथ में लेकर अपनी मनोकामना बोलें, इच्छा बोलें और शिवलिंग पर अर्पण करते हैं। धन संबंधी जो भी समस्या है वो प्रार्थना करते हुए और एक लोटा जल लेंगे, उसमें आप शहद मिला लेंगे। शहद मिला के उस जल से फिर आपने बाद में भगवान शिव का अभिषेक कर देना है। अभिषेक करेंगे, वहीं बैठ के ओम शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करेंगे 108 बार अपनी मनोकामना इच्छा बोलेंगे भगवान शिव शंकर से। कैसी भी समस्या है धीरे धीरे दूर होने लगेगी और उसके बाद कम से कम 11 मंगलवार आप इस उपाय को ज़रूर करेंगे। साथ में दान पुण्य करना बिल्कुल भी ना भूलें, अपनी क्षमता अनुसार दान पुण्य अवश्य करें। कर्ज बहुत ज़्यादा है, काम बार बार रुकट आपके अटक रहे हैं, बन नहीं रहे हैं, रुकावटें बहुत सारी हैं, तो लाल मसूर की दाल सवा पाव ले लें आप। उस दाल को आप एक पन्नी में, कपड़े में, लाल कपड़े में बांध लें और बांधने के बाद अपने सर से सात बारी उल्टा घुमा लें और किसी भी ज़रूरतमंद को दान दे दें। इस तरह से आप सात मंगलवार इस उपाय को करें, जो भी आपके काम अटक रहे हैं वो दूर होने शुरू हो जाएंगे और कर्ज से भी आपको धीरे धीरे मुक्ति मिलनी शुरू हो जाएगी। मंगलवार का दिन है, हनुमान जी को समर्पित है। साथ में इस दिन आप ज़रूर से ज़रूर बंदरों को कुछ ना कुछ खिलाएं, केले खिला सकते हैं आप, चना गुड़ ले लें और थोड़ा सा काला तिल, उन्हें आप इकट्ठा कर लें। किसी भी ज़रूरतमंद को अपने सर से सात बारी उबारें और उसमें कुछ दक्षिणा ज़रूर रखें और इस तरह से आप दान करते हैं। जो भी आप सर्दियों से रिलेटिव चीज़ें हैं आप उन्हें दान कर सकते हैं, किसी को कपड़े दे सकते हैं, लाल रंग के वस्त्र दान कर सकते हैं। जो देखिए आपकी क्षमता हो, क्षमता अनुसार आप कार्य कर सकते हैं। बूंदी के लड्डू का भोग लगाए हनुमान जी को और फिर गरीबों में बांट दे। ये नहीं कि आपने भोग लगाया और घर ही लेकर आगे, भोग लगाने के बाद आप वो सारा बांट दे, थोड़ा सा घर लेके आए प्रसाद स्वरूप और सभी परिवार के सदस्य ग्रहण करें। इस तरह से आप ये उपाय ज़रूर से ज़रूर, छोटे-छोटे से उपाय हैं, करते हैं तो जीवन की समस्त परेशानियां दूर होती हैं। साल का आखिरी मंगलवार है, अपने घर में भी आप हनुमान जी की मूर्ति या प्रतिमा है तो वहाँ पे एक दीपक प्रज्वलित करें, उसमें एक लौंग ज़रूर डालें। सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करना बिल्कुल भी ना भूलें। हर मंगलवार कल से शुरू करके अगर आप सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, जीवन की समस्त परेशानियां धीरे धीरे दूर होने लगती हैं। अब मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आती हूँ कुछ ऐसे ही अचूक से उपाय के साथ में, कुछ ऐसे ज्योतिष उपाय लेकर आऊँगी जिससे कि आपके जीवन की समस्त परेशानी दूर हो। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मुझे आज्ञा दीजिए। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।